नमस्कार दर्शक मित्रों, हूं मनिशा कंजार्या, गुजराती रस्वरू मां तमालो स्वागत करूछू, आजे आपने साटा बनावाना छिए, साटा आम तो बदा जोड़कता है से साटा ने, पर साटा ने देवडा, पाटन मां देवडा थी प्रक्या छे, अने गुजरात अजे आपने पर्फेक्ट मेजरमेंट साथे साटा बनावी सू, आसाटा ने देवडा थाकोजी ना भूग मांटे पनावी ने तमे श्टोर करी सको छो, तो चालो आपने रसेपी झोई लेगे अहीं में एक कप मेंदो लिदो छे आ कपनू आपने मेजरमेंटनू खास द्यान राखवानू छे जो तमारी पासे आउँ मेजरमेंट कप ना हुई ने तो तमें कोई पन एक कप के वाठकी रो माप लाई सको छो एमा हुँ एक चप्ती एक खावानो सोडा उमेरो छु हुँ अत्यारे आमा साथी आठ चमची जेटलू गाईनू गी उमेरो छु गाईना गी नी सुगन देखदम सरस आवे छे साटामा जो तमारे प्रसाद माटे ना बंडावाना होई तो तम्यामा तेल पन उमेरी सको छो मेजर मिटनू खास द्यान डाखवानू छे आमा आपड़े मोण मा घी के तेल बिल्कुल उच्छो ना पड़ू जोईए हवे आपड़े आने हाथे थी मसरी अने एकदम मिक्स करी लेवानू छे आने एकदम भार्देने मसरता जवानू छे बद्दा लोटमा घी नू मोण प्रपरिते मिक्स थाई जोईए लोटमा आविरिते मुठी पर्तु मोण नाकवानू छे लोटमसलीलो तम्ये आविरिते मुठी वाड़ी अने चेक करवानू जो आविरिते मुठी मा लोट दबाई जाई अने चुट्टो ना पड़े तो आपनो मोन पर्फेक्ट छे जो तमारे आवरी ते भुठी ना वर्थी होई तो हजी एक की बेचमची गी उमेरवानू हवे आपने लोट बांजवा माटे अड़्धो कप पाणी लेवानू छे आपने जे एक कप बरी अन्ने मेदो लिधो हतो एनू अड़्धो कप पाणी लेवानू छे पाणी ने बतु एक साथे नथी नाखवानू पाणी ने आपने हथेली मा थोड़ु थोड़ु लई अने दिस करतु जवानू छे आ लोट नातो वदारे कठन अने नातो वदारे टीलो राखवानू छे थोड़ु थोड़ु पाने उमेरता जैसु और लोट बानता जैसु लोट सरस लिते बंदाई जाए बच्छे आपड़ेमा और ती चमची चेटलू गी के तेलू मेर याने फरीती थोड़ू मसरी लेशु जेथी लोट सरस लिसो थे जाए तमें जोई सकोचो लोट वधारे डिलो के कठन नती जो आपड़े अड़्धो कप पाने लितु तुनेम एक चमची पानी बच्यू छे आपड़ेम बच्यू केम के लोट नी कोलेटी उपर डिपेंड करे छे आपने लोट ताई कोलेटी नो छे तेथी एक चमची पानी वध्यू छे हव्या आपड़े आप्ड़े एक कप झे ठाकी दाईशु वन्हें 10-20 मिट माटै रेश्ट पापी लोटने रेश्ट क आपी छे तियां सुधी आपने एक पेंडर एक कप खान लेवानी छे जे कप थी आपने लोट लीधो छे एज कप थी एक कप मापी य Ahaa भाण लेवानी छे जो तमें ? वाटकी नो माप्राक्य होई तो ए वाटकी मापीने खान ले जो पछी आपड़े एज अड़्जो कब भरी अने पाणे उमेरवानु जे आ मेजर मेट माँ खास द्यान दाग जो नित चांसडी प्रोकर ने बने लोटने रेस्ट आपता दस मेट थेगी छे हवे आपड़े लो प्रोकर माथी थोड़ो थोड़ो भाग लए याने आविरिते एक वासान माँ छुट्टो पाड़ी सु आप प्रोसेस करवा थी आपने जी साटा बनावी सु एमां सरस अंदधी लेयर देखासे आविरिते हवे आपड़े आ लोटने हडवा हाथे मसली लएशु बोवजारे पार दैने नथी मसलवानू खाली आपड़े आने बदू एक साथे बाइन करवानू छे हवे आमा थी नानी साइजना लोवाल याने आपने साटा बनावी सु मैं आ साइजना लोवाल बनावी आछे तमारे जे पन साइजना साटा बनाव हुए योडा लोवाल लाई सको जे मोटा साटा बना 100 मेने पाक्वय मगदार समय लाख छे यहले बनने तो बंने मीडियम सैजनेक बना वाना पलत 순 यहां अपने थोड़ु प्रेस करी लेशुं वच्चे ते जित अधैं आपने बंधा साटा वाड़ा उन्हें तखार करी लेशुं आपना साटा माटेने लूगा तैयार थे गया छे तो वे आपने आगोनी प्रोसेस करीशू हवे आपने एक पेंड मा तेल गरम थवा मुकीशू तेल ने आपने मीडियम गरम राखवानू छे बोवधार गरम नथी करवानू आपने मा बद्धा साटा उमेरी दैसू और गेसनी फ्लेम जल टू मीडियम राखेसू साटा ने हममेशा एक तम जल टू मीडियम बड़ तड़कना जो गेसनी फ्लेम हाय से तो साटा उपर थी पाकी जासे और अन। थी काचार हे जासे સાટા તડાય છે ત્યાં સૂથી વચ્ચે આપણે ચાંસળી ને પં હલાવતા રેવાનુ છે ચાંસળી માં ખાણ સરસીતે ઓગળી ગઈ છે આને સત્ત થલાવતા રેવાનુ છે જેથી ખાણની કણ્યો રઈ ના જાય હવે આપણે સાટા ને પલટાવી દઈસુ ગેશની ફલેમ સ્લોટુ મિડ્યમ જ રાખવાની છે હવે આપણી ચાસળી જે પાક્તી તી હવે આપણે આપણી ચાસળી નો તાર ચેક કરીસુ એક રકાબીની અંદર આપણે આપણે આને વધારે એક મીડ માટે પાકવા દેશું એક મીડ થેકે આપણે ફરીથી ચેક કર લીએ એક ડ્રો પ્રકાબી મે નાખીસું સેમ પ્રોસેસ કરીસું જોઓ હવે આપણે બેથી અડીતાની ચાસળી મડી કઈ છે તો તે હવે આપણે એક થાળી ની પાચરની સાય્ને ઘીથી ગ્રીસ કરી લઈ સું આપણે સાટા હવે એક દમ પાકી ગાયા છે જો તમારે હવે આનાપં વધારે ગોલ્દણ બ્રાઉન કળર્ર જો તો હો બધા સાટાને ચાસલીમાં હોમેરી દિધા છે બધા સાટાને આપણે ચાસલીમાં સરસરીતે કોટ કરી દઈશુ હોય આપણે સાટાને થાડી પર છુટા છુટા મુકી દઈશુ થાડી ને આપણે પેલેથી ઘીથી ગ્રીસ કરેલી છે જેથી સાટા ને ચાસલી થાડી માં ચોટી ના જાય હોએ પેણમાં જે ચાસલી બચી છે આપણે ને ફરીથી થોડી ગદમ કરીસુ અને બધી ચાસલી ને ચમચી વડે સાટા પર ઉમરીસુ આપ પ્રોસેસ કરવાથી આપણા સાટા સાઈની લાગ સે એકદમ આ પ્રોસેસ ફટા ફટ કરવાની છે નઈતા ચાંસળી ફરીથી થીક થે જસે હવે આપણા સાટા ને થંડા થવા જઈસુ જેથી ચાંસળી સેટ થે આપણા સાટા ને પાકરીથી ગાણિશ કરી છે આટોટલી ઓચ્શનલ છે તો હવે આ સાટા બની ને તયા છે તમ્ય આને પંદથી વીસ્દ સમાટે સ્ટોર કરી સકો છો હેલળ ને છા સળ સટંામ